4 December को हर साल भारतीय नौसेना दिवस मनाया जाता है। इस दिन Navy के जांबाज लड़ाकों को याद किया जाता है। 1971 में Pakistan के साथ युद्ध में जीत की खुशी में Indian Navy Day मनाया गया। 1971 में Pakistan के आक्रमण का जवाब देते हुए Indian Navy ने Operation Trident चलाया था। इसके तहत Navy ने Pakistan के Karachi Navy Port पर हमला बोल दिया था। उसने कई जहाज और oil टैंकर तबाह कर दिए थे। हर साल अलग-अलग थीम पर Navy Day मनाया जाता है। इस साल की थीम रही युद्ध तत्पर, विश्वसनीय और सुगठित। 2019 की थीम थी Silent, Strong और स्विफ्ट। आइए जानते हैं Indian Navy को लेकर कुछ Interesting Facts. Indian Navy को पहले रॉयल Indian Navy के नाम से जाना जाता था। नौसेना शाखा की स्थापना 1612 में East India Company ने की थी। आजादी के बाद 26 जनवरी 1950 को इसका नाम बदलकर Indian Navy किया गया था। छत्रपति शिवाजी राजे भोसले को भारतीय नौसेना का जनक माना जाता है। शिवाजी ने सैन्य संगठन बनाने में अपना कौशल दिखाया था। समुद्री व्यापार की रक्षा के लिए कोंकण और गोवा के तट पर मजबूत नौसेना की टीम बनाई थी। अप्रैल 1680 में बीमार होने पर उनकी मृत्यु हो गई थी। भारतीय नौसेना का आदर्श वाक्य शम नो वरुण है। इसका अर्थ है जल देवता वरुण हमारे लिए मंगलकारी रहें। यह वाक्य तैत्तिरीयोपनिषद की प्रार्थना से लिया गया है। Indian Navy Indian Armed Force की एक इकाई है जिसके सुप्रीम कमांडर देश के राष्ट्रपति होते हैं, जो मौजूदा वक्त में Ramnath Kovind हैं। Indian Navy दुनिया की टॉप Navy में से एक है। अलग-अलग संस्थाएं कई मापदंडों के आधार पर दुनिया भर के देशों को रैंकिंग देती हैं। इसमें Indian Navy टॉप की लिस्ट में रहती है। मार्कोस कह लीजिए या मरीन कमांडोज, यह Indian Navy की सीक्रेट यूनिट है। इस यूनिट को मगरमच्छ भी कहा जाता है। 26/11 हमलों के दौरान रेस्क्यू मिशन में इस यूनिट ने बड़ी भूमिका निभाई थी। इस यूनिट को लेकर कहा जाता है कि इसकी ट्रेनिंग इतनी मुश्किल होती है कि ट्रेनिंग के दौरान 90% लोग बाहर हो जाते हैं। 26/11 मुंबई अटैक के बाद मार्च 2009 में सागर प्रहरी बल का गठन किया गया। यह नौसेना की एक इकाई है जो तटीय इलाकों में पेट्रोलिंग करती है। INS Virat Indian Navy का पहला एयरक्राफ्ट कैरियर और दुनिया का सबसे पुराना एयरक्राफ्ट कैरियर था। INS Vikramaditya Indian Navy का दूसरा एयरक्राफ्ट कैरियर था। INS Vikrant भारत में मैन्युफैक्चर होने वाला पहला एयरक्राफ्ट कैरियर है। INS Arihant पहली ऐसी बैलिस्टिक मिसाइल पनडुब्बी है जिसे United Nations के 5 स्थायी सदस्यों के अलावा किसी देश ने बनाया है। भारत की पहली न्यूक्लियर सबमरीन बोले तो पनडुब्बी है। दुनिया में सिर्फ 2 नौसेना के पास एरोबेटिक टीमें हैं। इनमें से एक भारतीय नौसेना के पास है। इसे सागर पवन के नाम से जाना जाता है। सागर पवन को आप Indian Navy का एविएशन आर्म कह सकते हैं। दुनिया की दूसरी एरोबेटिक टीम अमेरिका के पास है जिसका नाम ब्लू एंजल्स है। एजिमाला केरल में स्थित Indian Naval Academy एशिया की सबसे बड़ी एकेडमी है। यहाँ नौसेना के पास 7 किलोमीटर का एक बीच भी है जिसे ट्रेनिंग के लिए इस्तेमाल किया जाता है। Indian Navy दुनिया की ऐसी पहली Navy है जिसकी पनडुब्बी टीम एवरेस्ट फतेह कर चुकी है। 18 मई 2004 को भारतीय नौसेना की टीम एवरेस्ट की चोटी पर पहुंची थी। Indian Navy दुनिया भर में कई जगहों पर राहत मिशन में भी काम करती है। श्रीलंका, मॉरिशस, Madagascar, Indonesia, Mozambique, Bangladesh, Yemen, Maldives, Myanmar जैसे कई देशों में आपदा के वक्त राहत मिशनों में Indian Navy का अहम रोल रहा है। भारतीय नौसेना ने 1 दिसंबर 2020 को ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल के नौसैन्य संस्करण का पहला सफल परीक्षण किया है। यह परीक्षण बंगाल की खाड़ी में किया गया। इस मिसाइल के आने से नौसेना की ताकत और भी बढ़ जाएगी। जाते जाते कुछ तस्वीरों को देखते जाइए, जिसे भारतीय नौसेना ने पिछले नौसेना दिवस पर अपने ट्विटर पेज पर शेयर किया था। ये तस्वीरें 1971 में हुए Pakistan के खिलाफ युद्ध से संबंधित हैं। आपके लिए खबर लिखी है हमारे साथी निशांत ने। मेरा नाम है दिव्यांशी। देखते रहिए दी lallantop. शुक्रिया।